Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ओके, तो आज हम छः दसवीं की इतिहास का इकाई सात, जिस चैप्टर का नाम है आप लोगों के पास व्यापार और भूमंडलीकरण। ओके, उन्नीसवीं तथा प्रारंभिक बीसवीं शताब्दी में विश्व बाजार का विस्तार और एकीकरण का अभ्यास प्रश्न है। बहुविकल्पी प्रश्न पे हम लोग आए हैं। क्या है देखिए, जैसा कि आप लोग को पता है कि मैं एक ही ऑप्शन लेके आती हूँ, ठीक है, यही बेटर रहता है। ओके, फोर ऑप्शन में आप लोग का माइंड इधर उधर हो जाएगा और जब आप लोग एग्जाम देने जाओगे तो वहाँ पे इस तरह का ऑप्शन रहेगा कि आप लोग से लगेगा कि ये ऑप्शन सही है, लेकिन वो ऑप्शन सही नहीं हो पाता है। बहुत एग्जाम देने जाओगे आप लोग तो बहुत ही बहुत ही भारी भारी ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, लगेगा कि सब ऑप्शन ही सही है, लेकिन इसलिए हम यहाँ पे आप लोगों के सामने एक ऑप्शन लेके आई हूँ ताकि एक बार में अच्छे से माइंड में सेट कर सको। ओके, आइए देखते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ख, रेशम मार्ग। ओके, बुक में आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, देखिए आप लोग बुक जरूर खरीदिएगा और टाइम मिले तो जरूर पढ़िएगा। और जो मैं बता रही हूँ इसे आप लोग स्क्रीनशॉट लेके फेयर जरूर बनाइएगा, बहुत ही बेनिफिट होगा एग्जाम में। टू है, पहला विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर उभर कर आया? तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या? क, अलेक्जेंड्रिया। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे आप लोगों के पास, आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा ख, औद्योगिक क्रांति। ओके, फिर देखिए यहाँ पे फोर नंबर क्वेश्चन है जो कि वी वी आई है, एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा पश्चिमी क्षेत्र। ठीक है, एक इस टाइप का क्वेश्चन भी आता है कि गिरमिटिया किसे कहा जाता है, छिपकली को, गिरगिट को, मजदूर को, या इनमें से कोई भी नहीं। ओके, इस टाइप का भी क्वेश्चन आता है तो यहाँ वहाँ पे हो जाएगा मजदूर को। ठीक है, बहुत दिमाग लगा के क्वेश्चन बनाता है बिहार बोर्ड के सभी टीचर्स। ओके, तो ध्यान से देखना है आपको। फाइव है, विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? ओके, तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, उन्नीसवीं शताब्दी में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आप लोगों के पास, विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष हुआ? ये भी एग्जाम में आता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में।
सेवन है आर्थिक संकट यानी कि मंदी के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, फांसीवादी नाजीवादी शासन। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है। फिर क्वेश्चन नंबर एट है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा ग, 1944 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुआ? उत्तर हो जाएगा घ, 1980 के दशक में, 1980 के दशक में, सॉरी। फिर देखिए यहाँ पे द्वितीय महायुद्ध के बाद में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? तो उत्तर हो जाएगा घ, यूरोप संघ, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है का क्वेश्चन नंबर पहला है, अलेक्जेंड्रिया नामक पहला विश्व पहला विश्व बाजार किसके द्वारा? तो सम्राट सिकंदर के द्वारा स्थापित किया गया। ओके, देखिए दूसरा है, विश्वव्यापी आर्थिक संकट अमेरिका से आरंभ हुआ। ब्लैंक स्पेस की जगह पे अमेरिका होगा। थ्री है, ब्रेटन वुड्स नामक सम्मेलन के द्वारा विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई, ठीक है। फोर है, आर्थिक संकट से विश्व स्तर पर बेरोजगारी नामक एक बड़ी सामाजिक समस्या उदित हुआ। फाइव नंबर क्वेश्चन है, नवीन आर्थिक प्रवृत्ति ने 1990 के बाद भूमंडलीकरण की प्रक्रिया को काफी तीव्र कर दिया। अब देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है जिसे मिलान करना है। सही मिलान करे स्तंभ क के क से स्तंभ ख का, ठीक है, क से ख का मिलान करना है। हम यहाँ पे डायरेक्ट आंसर लाई हूँ, ठीक है, क्योंकि आप लोग कॉपी में भी जब बनाओगे तो इस तरह से आप लोग मत बनाइएगा, ये गलत तरीका है, खोजने में बहुत दिक्कत हो जाता है ऐसे। ओके, तो ये रॉन्ग तरीका है और ये राइट तरीका है। आप लोग इस तरह से कॉपी में बनाइएगा ताकि एक बार में आंसर मिल जाए और आप लोग ध्यान से पढ़ सको एग्जाम देने वक्त। देखिए क है औद्योगिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति कहाँ हुआ था? तो इंग्लैंड में। फिर ख है हिटलर का उदय कहाँ हुआ था? तो जर्मनी में। फिर है ग विश्व आर्थिक मंदी कब आई? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। फिर घ है विश्व बैंक की स्थापना कब हुआ? तो 1944 ईस्वी में। फिर अंगा है भूमंडलीकरण की शुरुआत 1990 के बाद हुई। ओके, च है विश्व व्यापार सॉरी विश्व बाजार की शुरुआत कब हुई? तो प्राचीन काल से हुई, ठीक है। फिर देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, इसे हम लोग देखते हैं।
देखिए, जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होता है, बीस शब्दों में उत्तर देने का होता है। ओके, इस तरह से अगर कहा है तो, अगर नहीं भी कहा है फिर भी बीस शब्दों में उत्तर देने का होता है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न का क्वेश्चन नंबर पहला है, विश्व बाजार किसे कहते हैं? तो उत्तर हो जाएगा, उस तरह के बाजारों को हम विश्व बाजार कहेंगे। विश्व के सभी देशों की वस्तुएँ आम लोगों को खरीदने के लिए उपलब्ध हो, जैसे भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है आप लोगों के पास, औद्योगिक क्रांति क्या है? उत्तर हो जाएगा, औद्योगिक क्रांति वाष्प शक्ति से संचालित मशीनों द्वारा बड़े-बड़े कारखानों में व्यापक पैमाने पर वस्तुओं का उत्पादन, इसका केंद्र इंग्लैंड था। यह 1750 के बाद आरंभ हुआ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री है जो कि वीवीआई क्वेश्चन है, एग्जाम में आते रहता है ये क्वेश्चन कि आर्थिक संकट से आप क्या समझते हैं? उत्तर हो जाएगा, अर्थव्यवस्था में आने वाली वैसी स्थिति जब उसके तीनों आधार कृषि, उद्योग और व्यापार का विकास अवरुद्ध हो जाए, रुक जाए, लाखों लोग बेरोजगार हो जाए और कंपनी का दिवाला निकल जाए तथा वस्तु और मुद्रा दोनों की बाजार में कोई कीमत न रहे, इसे ही हम आर्थिक संकट कहते हैं। ठीक है, फोर नंबर क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, भूमंडलीकरण राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विश्वव्यापी समायोजन की एक प्रक्रिया है जो विश्व के विभिन्न भागों के लोगों को भौतिक व मनोवैज्ञानिक स्तर सॉरी स्तर पर एकीकृत करने का सफल प्रयास करती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव आ गया आप लोगों के पास, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो उत्तर हो जाएगा, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जुलाई 1944 ईस्वी में अमेरिका के न्यू हैप न्यू हैम्पशायर नामक स्थान पर हुआ, जिसका मुख्य उद्देश्य औद्योगिक विश्व में आर्थिक स्थिरता में पूर्ण रोजगार था, क्योंकि इसी आधार पर विश्व शांति स्थापित की जा सकती थी। ओके, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनी क्या है? उत्तर हो जाएगा, कई देशों में एक ही साथ व्यापार और व्यवसाय करने वाली कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनी कहा जाता है। ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां पूंजीवादी देशों की बड़ी-बड़ी व्यापारिक और औद्योगिक कंपनियां हैं। ठीक है, देखिए, अब लघु उत्तरीय प्रश्न पे हम लोग आ गए हैं। जो लघु उत्तरीय प्रश्न होता है वो कितने शब्दों में उत्तर देने का होता है? तो साठ शब्दों में। और लघु उत्तरीय प्रश्न टाइप के क्वेश्चन एग्ज़ाम में आते रहता है, तो आप लोगों को ध्यान से देखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहला है, उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक संकट के कारणों को संक्षेप में स्पष्ट करें। तो उत्तर हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक संकट का बुनियादी कारण स्वयं इस अर्थव्यवस्था के स्वरूप में ही समाहित था। प्रथम विश्व युद्ध के चार वर्षों में यूरोप को छोड़कर बाजार आधारित अर्थव्यवस्था का विस्तार होता गया, उसके मुनाफे बढ़ते गए। दूसरी तरफ़ अधिकांश लोग गरीबी और अभाव में पिसते रहे। नवीन तकनीकी प्रगति तथा बढ़ते हुए मुनाफे के कारण उत्पादन में भारी वृद्धि हुई, लेकिन उसे खरीद सकने वाले लोग काफ़ी कम थे। कृषि क्षेत्र में भी अति उत्पादन से कृषि उत्पादों की कीमतें गिरी, क्योंकि उसे खरीदने वालों उसे खरीदने वाले लोग बहुत कम थे। आधुनिक अर्थशास्त्री कौन? कार्डलिफ ने लिखा है कि, ध्यान से देखिएगा ये पॉइंट को, कि आधुनिक अर्थशास्त्री कार्डलिफ ने लिखा है कि विश्व के सभी भागों में कृषि उत्पादन एवं खाद्यान्नों के मूल्य की विकृति उन्नीस सौ उनतीस से बत्तीस के आर्थिक संकटों का प्रमुख कारण थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है आप लोगों के पास, औद्योगिक क्रांति ने किस प्रकार विश्व बाजार के स्वरूप को विस्तृत किया? उत्तर हो जाएगा, विश्व बाजार के स्वरूप का विस्तार औद्योगिक क्रांति के बाद ही हुआ। इस क्रांति ने बाजार को तमाम आर्थिक गतिविधियों का केंद्र बना दिया। जैसे जैसे औद्योगिक क्रांति का विकास हुआ, बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी होता चला गया और बीसवीं शताब्दी के पहले तक तो इसने सभी महादेशों में अपनी उपस्थिति कायम कर ली, ठीक है। फिर है, उत्पादन के बढ़ते आकार से कच्चे मालों की आवश्यकता हुई, जिसने इंग्लैंड को उत्तरी अमेरिका, एशिया, भारत और अफ्रीका की ओर ध्यान आकर्षित किया, जहां उसे कच्चा माल के साथ बना बनाया एक बाजार भी मिला। ओके, क्वेश्चन नंबर देखिए थ्री क्या है, विश्व बाजार के स्वरूप को समझाएँ। तो उत्तर हो जाएगा, अठारहवीं शताब्दी या सदी के मध्य भाग से इंग्लैंड में बड़े बड़े कारखानों में वस्तुओं का उत्पादन आरंभ हुआ। ये कारखाने वाष्प इंजन से चलते थे। इस प्रक्रिया से वस्तुओं का उत्पादन काफ़ी बढ़ा। उत्पादन के बढ़ते आकार के हिसाब से कच्चे माल की आवश्यकता हुई, जिसके कारण इंग्लैंड का ध्यान उत्तरी अमेरिका, उ अमेरिका कहने का अभिप्राय है उत्तरी अमेरिका, एशिया, एशिया यानी कि भारत और अफ्रीका की ओर गया, जहाँ उसे पर्याप्त मात्रा में कच्चा माल तथा बना बनाया एक बाजार भी मिला। इन्हीं दो चीज़ों पर औद्योगिक क्रांति सफल होता, इसलिए इंग्लैंड ने इन प्रचुर संसाधनों पर अस्थायी अधिकार का प्रयास आरंभ किया। इससे उपनिवेशवाद नामक एक नवीन शासन प्रणाली विकसित हुई। अठारहवीं और प्रारंभिक उन्नीसवीं शताब्दी का विश्व बाजार स्वरूप का आधार था कपड़ा उद्योग। ओके, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दें। भूमंडलीकरण में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के योगदान, योगदान कहें तो भूमिका को स्पष्ट करें। उत्तर हो जाएगा भूमंडलीकरण राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विश्वव्यापी समायोजन की एक प्रक्रिया है जो विश्व के विभिन्न देशों के लोगों को भौतिक व मनोवैज्ञानिक स्तर पर एकीकृत करने का सफल प्रयास करती है। भूमंडलीकरण की प्रक्रिया 19वीं सदी के मध्य से लेकर प्रथम महायुद्ध के आरंभ तक काफ़ी तीव्र रहा। इस दौरान वस्तु, पूंजी और श्रम तीनों का अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह लगातार बढ़ता गया। इसमें इस दौरान विकसित नवीन तकनीकों का भी उसके विकास में महत्वपूर्ण योगदान रहा। ठीक है, अब देखिए आगे, भूमंडलीकरण धीरे धीरे संपूर्ण विश्व के अर्थतंत्र का नियामक हो गया। इसके प्रभाव को कायम करने में विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष तथा विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, इसे इंग्लिश में फुल फॉर्म के रूप में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, के साथ साथ पूंजीवादी देशों की बड़ी बड़ी व्यापारिक और औद्योगिक कंपनियां, बहुराष्ट्रीय कंपनी का बहुत बड़ा योगदान है। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। 1950 के बाद विश्व अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण के लिए किए जाने वाले प्रयासों पर प्रकाश डालें। तो यहाँ पे लाइट वाला प्रकाश नहीं डालना है, यहाँ पे लिख के एक्सप्लेन करके मतलब कि बताना है। तो उत्तर हो जाएगा 1950 से 1960 के दशक में महत्वपूर्ण आर्थिक संबंधों का विकास हुआ था। विश्व में साम्यवादी विचार के प्रसार को रोकने के लिए समन्वय और सहयोग के एक नवीन युग की शुरुआत की गई, जिसे यूरोप के एकीकरण के नाम से हम जानते हैं। इस दिशा में पहला प्रयास 1945 के पहले फ्रांस के विदेश मंत्री ब्रिया, ठीक है, फ्रांस के विदेश मंत्री ब्रिया के यूरोप संघ के विचार के रूप में हम देखते हैं, लेकिन वास्तविक रूप में इसकी शुरुआत 1944 में उभरकर सामने आई, जब नीदरलैंड, बेल्जियम और लग्जेमबर्ग ने बेनेलक्स नामक संघ बनाया। इसी प्रकार 1948 में ब्रसेल्स संधि हुई, जिसने यूरोपीय आर्थिक सहयोग की प्रक्रिया कोयला एवं इस्पात के माध्यम से शुरू की। इन प्रयासों के बीच पहला बड़ा कदम उन्नीस में उठाया गया। उस साल यूरोपीय आर्थिक समुदाय, यूरोपीय इकोनॉमिक कम्युनिटी यानी कि ईईसी की स्थापना की गई, ठीक है। इसमें फ्रांस, प से यहाँ पे पश्चिम जर्मनी, बेल्जियम, हॉलैंड, लग्जेमबर्ग और इटली शामिल हुए। इन दोनों ने एक साझा बाजार स्थापित किया, ठीक है। आप लोग बुक जरूर खरीदिएगा और बुक भी जरूर रीडिंग दीजिएगा, बेनिफिट होने वाला है आप लोगों को। बुक नहीं रीडिंग कीजिएगा, नहीं पढ़िएगा तो उतना बेनिफिट नहीं हो पाएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, भूमंडलीकरण के भारत पर प्रभावों को स्पष्ट करें। उत्तर हो जाएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ध्यान से देखिएगा। भूमंडलीकरण ने विश्व अर्थव्यवस्था के साथ साथ भारत को भी प्रभावित किया है। आज भूमंडलीकरण के कारण जीविकोपार्जन के क्षेत्र में काफी बदलाव आया है, ठीक है। भारत में रहने वाले लोगों के लिए भूमंडलीकरण के दौर में रोजगार के कई नवीन अवसर उपलब्ध हुए हैं, जैसे टूर एवं ट्रेवल एजेंसी, यातायात की सुविधा, restaurant, rest house rest house, ठीक है, आवासीय होटल इत्यादि। सूचना एवं संचार के क्षेत्र में भी क्रांति आ गई है। फिर देखिए, इस क्षेत्र में भी भारतीय लोगों को रोजगार के अवसर प्राप्त हुए हैं। आर्थिक भूमंडलीकरण ने हमारी आवश्यकताओं के दायरे को बढ़ाया है और उसी अनुरूप उसकी पूर्ति हेतु नई नई सेवाओं का उदय हो रहा है, जिससे जुड़कर लाखों लोग अपना जीविका चला रहे हैं। भूमंडलीकरण की प्रक्रिया ने भारतीय लोगों के जीवन स्तर को भी बढ़ाया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, विश्व विश्व बाजार के लाभ हानि पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ध्यान से देखिएगा। विश्व बाजार के लाभ हानि पर संक्षिप्त टिप्पणी अग्रलिखित है। मेरा यहाँ पे पेज खत्म हो गया था, इसलिए अगले पेज पर लिखना था, इसलिए हम लिखे अग्रलिखित है। अगर आपको इसके नीचे पेज बचता हो तो आप लोग लिखिएगा निम्नलिखित है। ओके, आइए देखते हैं क्या है क्वेश्चन का आंसर, अच्छे तरह से समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है।
आप लोग ध्यान से देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कह रहा है। देखिए, पहले तो लाभ और हानि, ठीक है, लाभ और हानि दोनों पर आपको लिखना है। ये नहीं है कि लाभ पे लिख के छोड़ देना है, दोनों आपको कवर करना है, यानी कि एक क्वेश्चन में ही टू क्वेश्चन छिपा हुआ है। तो आइए हम लोग देखते हैं क्या है। पहले हम लोग देखते हैं विश्व बाजार के लाभ। विश्व बाजार ने व्यापार और उद्योग को काफ़ी तीव्र गति से बढ़ाया। ओके, व्यापार और उद्योगों के विकास ने पूंजीपति, मजदूर और मध्यम वर्ग नामक तीन शक्तिशाली सामाजिक वर्ग को जन्म दिया। आधुनिक बैंकिंग व्यवस्था का उदय और विकास इसी के बाद हुआ। भारत जैसे औपनिवेशिक देशों को सीमित मात्रा में ही सही औद्योगिकीकरण और आधुनिकीकरण विश्व बाजार के आलोक में ही हुआ। विश्व बाजार ने नवीन तकनीकों को सृजित किया, जिनमें रेलवे, वाष्प इंजन, भाप का जहाज, टेलीग्राफ, बड़े जलप्राप्त बड़े जलप्रपात महत्वपूर्ण रहे। इन तकनीकों ने विश्व बाजार और उसके लाभ को कई गुना बढ़ा दिए। शहरीकरण का विस्तार और जनसंख्या में महत्वपूर्ण वृद्धि वैश्विक व्यापार का एक बड़ा लाभकारी परिणाम था। ठीक है, अब देखिए विश्व बाजार की हानि को। विश्व बाजार ने एशिया और अफ्रीका में साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद के साथ एक नए युग को जन्म दिया। साथ ही साथ भारत जैसे पुराने उपनिवेशों का शोषण और तीव्र हुआ। उपनिवेशों की अपनी स्थानीय आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था, जिसका आधार कृषि और लघु तथा कुटीर उद्योग था, नष्ट हो गई। व्यापार में वृद्धि और विश्व अर्थव्यवस्था के साथ निकटता ने औपनिवेशिक लोगों की आजीविका को छीन लिया। औपनिवेशिक देशों में विश्व बाजार ने अकाल, भूखमरी, गरीबी जैसे मानवीय संकटों को भी जन्म दिया। ठीक है, आइए अब हम लोग देखते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी है, उसे पूरा देखने वाले हैं हम, संपूर्ण पाठ का हल है। क्योंकि देखिए जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है वो 150 वर्ड में उत्तर देने का होता है। कितना? 150 वर्ड में। ठीक है, 150 वर्ड में। आप लोग ध्यान से देखिएगा। उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक संकट के कारण और परिणामों को स्पष्ट करें। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आर्थिक संकट के कारण। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की आर्थिक मंदी यानी कि संकट का बुनियादी कारण स्वयं इस अर्थव्यवस्था के स्वरूप में ही समाहित था। ओके, प्रथम विश्व युद्ध के चार वर्षों में यूरोप को छोड़कर बाजार आधारित अर्थव्यवस्था का विस्तार होता चला गया, उसके मुनाफे बढ़ते चले गए। दूसरी तरफ अधिकांश लोग गरीबी और अभाव में पिसते रहे। नवीन तकनीकी प्रगति का बढ़ते हुए मुनाफे के कारण उत्पादन में जो भारी वृद्धि हुई उस उससे ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई कि जो कुछ उत्पादित होता था उसे खरीद सकने वाले लोग बहुत कम थे। ओके, फिर देखिए कृषि उत्पादन एवं खाद्यान्नों के मूल्य में कमी। कृषि क्षेत्र में उत्पादन की वृद्धि तो हुई, लेकिन उसे खरीद सकने वाले लोग बहुत कम थे। इससे कृषि उत्पादों की कीमतें गिरी, जिससे किसानों की अन्य सॉरी किसानों की आय काफ़ी घट गई। ओके, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री कार्लिफ ने अपनी पुस्तक दी कॉमर्स ऑफ नेशन में लिखा है, ध्यान से ये पॉइंट देखिएगा कि विश्व के सभी भागों में कृषि उत्पादन एवं खाद्यान्नों के मूल्य की विकृति उन्नीस सौ उनतीस यूरोपीय उन्नीस सौ उनतीस उनतीस से बत्तीस के आर्थिक संकटों का प्रमुख कारण थी। ओके, अब देखिए यूरोपीय देशों के बीच संकट 1920 के दशक के मध्य में बहुत सारे देशों बहुत सारे देशों ने अमेरिका से कर्जे लेकर अपनी युद्ध में तबाह हो चुकी अर्थव्यवस्था को नए सिरे से विकसित करने का प्रयास किया। जब तक स्थिति अच्छी थी तब तक अमेरिकी पूंजीपतियों ने यूरोप को कर्ज दिए, लेकिन अमेरिका की घरेलू स्थिति में संकट के कुछ संकेत मिलने के साथ ही वे लोग कर्ज वापस मांगने लगे। इससे यूरोपीय देशों के बीच गंभीर संकट आ खड़ा हुआ। इस परिस्थिति में यूरोप के कई बैंक डूब गए, महत्वपूर्ण देशों का मुद्रा मूल्य गिर गया। इसमें और बड़ा संकट तब आ गया जब यूरोप ने अपने को यांत्रिक उत्पादन पर निर्भर कर लिया। फिर देखिए आर्थिक संकट के प्रभाव, अमेरिका पर प्रभाव। इस आर्थिक मंदी का सबसे बुरा असर या प्रभाव जो कह लीजिए अमेरिका को ही झेलना पड़ा। मंदी के कारण बैंकों ने लोगों को, ठीक है, बैंकों ने लोगों को कर्ज देना बंद कर दिया और दिए हुए कर्ज की वसूली तेज कर दी। किसान अपनी उपज को नहीं बेच पाने के कारण बर्बाद हो गए। बैंकों के कर्ज वापस नहीं चुका पाने से फिर बैंकों ने लोगों के सामने को कुर्क कर लिया। लोग सड़क पर आ गए। कारोबार के ठप पड़ने से यानी कि बंद होने से या रुक जाने से बेरोजगारी बढ़ी। कर्ज की वसूली नहीं होने से बैंक बर्बाद हो गए। ठीक है, फिर देखिए अन्य देशों पर प्रभाव क्या पड़ा आर्थिक मंदी का। जर्मनी और ब्रिटेन इस आर्थिक मंदी से सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए। फ्रांस अपने आप को इस मंदी से इसलिए बचा पाया क्योंकि उसे जर्मनी से काफ़ी मात्रा में युद्ध हर्जाना की राशि प्राप्त हुई। जर्मनी में अराजकता फैल गई, जिसका लाभ उठाकर हिटलर ने अपने आप को सत्तासीन किया। उन्नीस सौ उनतीस के बाद ब्रिटेन के उत्पादन, निर्यात, रोजगार, आयात तथा जीवन निर्वाह स्तर इन सब में तेजी से गिरावट आई। ठीक है, फिर देखिए भारत पर प्रभाव। महामंदी ने भारतीय व्यापार को काफ़ी प्रभावित किया। 1928 से 1934 के बीच देश का आयात निर्यात घटकर लगभग आधा रह गया। कृषि उत्पादों की कीमत यहाँ काफ़ी गिर गई। गेहूँ की कीमत में प्रतिशत गिरावट आई। कृषि दाम में कमी के बावजूद अंग्रेजी सरकार लगान की दर कम करने को तैयार नहीं थी, जिससे किसानों में असंतोष की भावना बढ़ी। इसी आर्थिक संकट ने भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रारंभ करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ओके, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या है। 1945 से 1960 के बीच विश्व स्तर पर विकसित होने वाले आर्थिक संबंधों पर प्रकाश डालें। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ से आप लोगों के पास 1945 से 1960 के दशक के बीच विकसित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों को तीन क्षेत्रों में विभाजित करके हम देखें देखेंगे। 1945 के बाद विश्व को दो भिन्न अर्थव्यवस्था का प्रभाव बढ़ा और दोनों ने विश्व स्तर पर अपने प्रभावों तथा नीतियों को बढ़ाने का प्रयास किया। इस स्थिति से विश्व में एक नवीन आर्थिक और राजनैतिक प्रतिस्पर्धाओं को जन्म दिया। ठीक है, संपूर्ण विश्व मुख्यतः दो गुटों में विभाजित हो गया। कौन कौन था? तो पहला था साम्यवादी अर्थतंत्र वाले देश का गुट, साम्यवादी अर्थतंत्र वाले देश का गुट जिसका नेतृत्व सोवियत रूस कर रहा था। ओके, जिसकी विशेषता थी राज्य नियंत्रित अर्थव्यवस्था। और दूसरा पूंजीवादी अर्थतंत्र वाले देशों का गुट जिसका विशेषता थी जिसकी विशेषता थी बाजार और मुनाफा आधारित आर्थिक व्यवस्था, जिसका नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। फिर है दूसरा क्षेत्र पूंजीवादी अर्थतंत्र वाले देशों के बीच बनने वाले अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों के विकास के अंतर्गत आएगा। यह क्षेत्र पूर्णतः संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा संचालित हो रहा था। इसका प्रमुख उद्देश्य साम्यवादी अर्थतंत्र और विचार के बढ़ते प्रभाव को रोकना था। संयुक्त राज्य अमेरिका ने विश्व के दो क्षेत्रों दक्षिण अमेरिका और मध्य तथा पश्चिमी एशिया के तेल संपदा संपन्न देशों Iraq, Iran, Saudi Arab, Jordan, Yemen, Syria, Lebanon में जबरन अपनी नीतियों को थोपने का काम किया। इस दूसरे क्षेत्र का दूसरा घड़ा पश्चिमी यूरोप, ब्रिटेन, फ्रांस, पश्चिम जर्मनी, बाल्टिक देश, स्पेन था, ठीक है। यहाँ भी 1945 से 1960 के दशक में महत्वपूर्ण आर्थिक संबंधों का विकास हुआ विकास हुआ था। इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण भूमि सॉरी विशेषता या भूमिका रोल जो कहें 1945 के बाद यह रही कि विश्व राजनीति और अर्थ क्षेत्र में इन देशों का प्रभाव काफ़ी क्षीण हो गया। फिर देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर चलते हैं थ्री पे क्या है। भूमंडलीकरण के कारण आम लोगों के जीवन में आने वाले परिवर्तनों को स्पष्ट करें। उत्तर हो जाएगा, भूमंडलीकरण के कारण आम लोगों के जीवन में आने वाले परिवर्तन कुछ इस प्रकार हैं कि अभी हम लोग जिस समय में रह रहे हैं उसमें आर्थिक भूमंडलीकरण का प्रभाव आम जीवन पर साफ दिख रहा है। भूमंडलीकरण के कारण जीविकोपार्जन के क्षेत्र में जो बदलाव आया है उसकी झलक शहर, कस्बा और गाँव सभी जगह साफ दिखाई पड़ रही है। वर्तमान दौर में उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद संपूर्ण विश्व में सेवा क्षेत्र का विस्तार काफ़ी तीव्र गति से हुआ है, जिससे जीविकोपार्जन के कई नए क्षेत्र खुले हैं। भूमंडलीकरण के कारण कई निजी यानी कि प्राइवेट कंपनी या बैंक आईसीआईसीआई रिलायंस में लोग लाभकारी योजनाओं में निवेश करने के लिए प्रेरित हुए हैं, जिसमें एक सेकेंड, जिससे बीमा क्षेत्र का विस्तार हुआ है। इससे जुड़कर गाँव या शहर के लाखों लोग रोजगार प्राप्त कर रहे हैं। पर्यटन स्थल के विकास के कारण भी रोजगार के नवीन अवसर उपलब्ध हुए हैं, जैसे टूर एवं travel agency, restaurant restaurant, rest house, आवासीय होटल इत्यादि। निजी डाक सेवा, कुरियर सेवा, कंप्यूटर के कारण भी हजारों लोगों को रोजगार के नवीन अवसर उपलब्ध हुए हैं। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि आर्थिक भूमंडलीकरण ने हमारी आवश्यकताओं के दायरे को बढ़ाया है और उसी अनुरूप उसकी पूर्ति हेतु नई नई सेवाओं का उदय हो रहा है, जिनसे जुड़कर लाखों लोग अपनी जीविका चला रहे हैं। भूमंडलीकरण की प्रक्रिया ने लोगों के जीवन स्तर को भी बढ़ाया है। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि भूमंडलीकरण ने आम लोगों के जीवन स्तर जीवन स्तर में कई महत्वपूर्ण भूमिका या परिवर्तन लाया है, ठीक है।
फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। 1919 से 1945 के बीच विकसित होने वाले राजनैतिक और आर्थिक संबंधों पर टिप्पणी लिखें। उत्तर हो जाएगा 1919 से 1945 के बीच विकसित होने वाले राजनैतिक और आर्थिक संबंधों पर टिप्पणी निम्नलिखित है। आर्थिक मंदी के आलोक में यूरोप की राजनैतिक स्थिति में दो महत्वपूर्ण परिवर्तन हम देखते हैं। एक, रूस में स्थापित साम्यवादी आर्थिक और राजनैतिक व्यवस्था का आकर्षण संपूर्ण विश्व में बढ़ा, क्योंकि वही एक देश था जिस पर इस मंदी का प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ा, जिससे उसका प्रभाव बहुत बढ़ा। दूसरे, इटली तथा जर्मनी में अधिनायकवादी कहने का अभिप्राय वैसी राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था जिसमें एक व्यक्ति के हाथ सारी शक्तियाँ केंद्रित होती है, वह व्यक्ति परिस्थितियों का लाभ उठाकर जनता के बीच नायक की छवि बनाता है। ठीक है, ये हम खुद से लिखे हैं ताकि आप लोगों को समझ में आए। फिर देखिए आगे क्या है। शासन प्रणाली का उत्कर्ष। चूँकि विश्व के सभी देश आर्थिक मंदी से निपटने में इस कदम उलझ गए कि इस कदर उलझ गए कि उन दो देशों में उभरने वाली नवीन राजनैतिक प्रवृत्तियों को देख और समझ नहीं पाए। इटली और जर्मनी में लोकतंत्र की विफलता और अधिनायकवादी तथा तानाशाही तंत्र का उदय यूरोप के कई और देशों को अपने लपेट में ले लिया, जैसे स्पेन, ऑस्ट्रिया, यूनान इत्यादि। यूरोप में आर्थिक मंदी के बाद उदित होने वाले राजनैतिक व्यवस्था अपनी नीतियों से द्वितीय महायुद्ध को अवश्य अवश्य अवश्यंभावी क्या है अवश्यंभावी बना दिया। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। दो महायुद्धों के बीच और 1945 के बाद औपनिवेशिक देशों में होने वाले राष्ट्रीय आंदोलन पर एक निबंध लिखें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, औद्योगिक क्रांति के बाद से ही एशिया यानी कि भारत तथा अफ्रीका में औपनिवेशिक साम्राज्य की स्थापना होनी शुरू हो गई थी। उपनिवेशवाद एक ऐसी राजनीतिक आर्थिक प्रणाली है जो प्रत्यक्ष रूप से एशिया और अफ्रीका तथा दक्षिण अमेरिका में यूरोपीय देशों द्वारा स्थापित किया गया था, जिसका एकमात्र उद्देश्य इन देशों का आर्थिक शोषण करना था। विश्व बाजार ने एशिया और अफ्रीका में साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद से एक नए युग को जन्म दिया। साथ ही साथ भारत जैसे उपनिवेशों का शोषण और तीव्र हुआ। व्यापार में वृद्धि और विश्व अर्थव्यवस्था के साथ निकटता ने औपनिवेशिक लोगों की आजीविका को छीन लिया। इस काल में भारत और अन्य औपनिवेशिक देशों में राष्ट्रीय चेतना का प्रसार निर्णायक रूप से हुआ, क्योंकि प्रथम महायुद्ध के बाद उन्हें आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ा। दूसरे उस समय शासक देशों, साम्राज्यवादी देशों द्वारा किया गया स्वराज का वायदा पूरा नहीं हुआ। साम्राज्यवादी देशों की आर्थिक नीतियों, खासकर उनकी शोषणकारी आर्थिक नीतियों से औपनिवेशिक देशों में राष्ट्रीय भावना का संचार हुआ तथा वहाँ उस औपनिवेशिक सरकार के खिलाफ राष्ट्रीय आंदोलन को बड़ा बल मिला। ओके। इन्हीं राष्ट्रीय आंदोलनों ने भारत सहित कई औपनिवेशिक देशों में स्वतंत्रता को दिलाया, ठीक है, स्वतंत्रता को दिलाने का काम किया, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video, have a nice day.